26 एप्रिल के इशेविदान में अपसो कस हो गता है परमात्मा चाहते हैं कि हम बहुती सहज योगी बन जाएं तो इसके लिए कहते हैं सदा हलके बन बाप के नैनों में समाने वाले सहज योगी भबाप परमात्मा के कोई फिजिकल नैन नहीं है परमात्मा एक आत्मा है और वो आत्मा का सुरूप ही तीसरा नेत्र है उसको नैन कहरे है परमात्मा हमारा भी तीसरा नेत्र है हम आत्मा जब अपने अपको समझते हैं तो हम तीसरे नेत्र मतलब आत्मा के सुरूप से हम दुनिया को देखना शुरू करते हैं मेरा कोई नहीं है, मैं आत्मा हूँ, हर आत्मा इस धर्ती पर पार्ट प्ले करने के लिए आई है, जो भी हम रिष्टे, नाते, हम जो निभा रहे हैं, वो सब टेंपरेरी हैं, कुछ समिक ले हैं, ये खेल चल रहा है, इसमें मेरा कोई नहीं है, बस मेरा एक परमपिता परमात्मा है, तो परमात्मा कहते हैं, सदा हलके बन, इस तरीके से हम हलका बन सकते हैं, ये सोच से, आत् बत्मा और परमात्मा का मिलन का युग। Christianity में Bible में Revelations कहा गया है कि वो reveal होते हैं कि वो हैं कौन actually और मात्मा कहते हैं कि यह जो संगम युग है यही युग के समय में छोटे समय में 100 वर्ष के अंदर मैं अपने आपको परिचे दे करके सारी आत्माओं को कब्र से उठाता हूँ कब्र मतलब कोई physical कब्र की बात नहीं हो रही है हम आत्माओं इस शरीर रूपी कब्र में के अंदर दफन हो चुकी है मतलब कि हम भूल चुके हैं हम आत्माओं हैं और हम अपने आपको यह coffin यह शरीर मनना शूरू कर देती हैं तो परमात्माओं चाहते हैं कि यह conscious body इसको वो शान्त कराते हैं और अंदर सोईवी आत्मा जो कब्र के अंदर है उसको वो जागरित करा दे तो कब्र दाखिल रूपों को निकालना जो कि हमारे मुस्लिम भाई लोग कहते हैं कि अल्ला कब्र दाखिल रूपों को निकालता है वह और किसी युग में नहीं मिल सकती क्योखी परमात्मा सारा ग्यान को सारे चक्र के ग्यान को तुनिया कैसे कब से चली कैसे हुई सत्योग से लिए कंड हैं तक सारे रास पता देते हैं पांस स mixed वज़ते हैं इस समये बाप और बच्चों का मिलन है वर्सा है वर्सा है हमें समझ जाता है कि ये दुक्की दुनिया जा रही है और अब सुक का वर्सा हमें मिलने वाला है वर्सा मिले प्रॉपर्टी वर्दान है जो मेवी मैं पढ़ रहा हूँ वर्दान ये वर्दानों से हमारी समझ और क्लेर होती है वर्सा अत्वा वर्दान दोनों में मेहनत नहीं होती इसलिए आपका टाइटल ही है सहज योगी बाप दादा बच्चों की मेहनत देख नहीं सकते कहते हैं बच्चे अपने सब बोज बाप को देकर खुद हलके हो जाओ जब हम हलके होंगे परमात्मा की जाता ह מחने है तो अगर हम पूरी दूनिया की अगर सारी प्रॉलम्स लेकर के घर परिवार की प्रॉलम्स लेकर बढ़ जएंगे तो हम याद क Campus करएंगे तो परमात्मा को कहते हैं सबका लेड़ का रही है मुझपर छोड़ दो इतने हलके बनो जो बाप अपने नैनों पर बिठा कर साथ ले जाए जब हम शरीर छोड़ें तो परमात्मा के नैन याद रखी परमात्मा कोई शरीर नहीं है जो कि वो अपने ऐसे फिजिकल आइस को बिठा कर ले जाए तो परमात्मा के नैन हम समझ गए है परमात्मा की सुक्षिम प्रकाश रुपी नैन में हम आत्माएं उनके नैन से मिल चुके हों और वो हमें ले जाएं परमधाम बिठा कर साथ ले जाएं कोई फिजिकल सीट नहीं है बाप से स्नहें की निशानी है सदा हलके बन बाप की नजरों में समा जाना हलका बन करके तो यह परमात्मा हमें सिखाते हैं तो में आप या कर किसको सीखिए और मुश्यान दी